नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Amrapali Sharma और मेरे इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, bollywood हसीनाओं का अंडरवर्ल्ड कनेक्शन तो जग जाहिर है। मंदाकिनी, ममता कुलकर्णी, नगमा, monica bedi, पाकिस्तानी एक्ट्रेस अनीता अयूब, ये कुछ ऐसी हीरोइंस थीं जिन्होंने Mumbai underworld के माफिया डॉन से रिश्ते रखे और कईयों ने उनका फ़ायदा अपने करियर में उठाया। आज से मैं एक सीरीज शुरू कर रही हूँ, bollywood हसीनाएं और अंडरवर्ल्ड का रोमांस। इसमें मैं आपको इन हसीनाओं के कांड और अंजाम की कहानी सुनाऊंगी। इस सिलसिले में आज सबसे पहले मैं आपको सुना रही हूँ monica bedi की कहानी। ये उसकी नफरत और इश्क की कहानी है, यानी उसकी लव स्टोरी और हेट स्टोरी दोनों है। मैं ये भी बताऊंगी कि कैसे पंजाब के एक छोटे से गांव की लड़की bollywood heroine बनी और कैसे इंटरनेशनल क्रिमिनल बन गई, कैसे उसने फिल्मों में काम पाने के लिए अंडरवर्ल्ड का सहारा लिया और अपने बदले के लिए फिल्म producer को मरवा भी दिया। तो सवाल ये है कि Monica थी कौन और कैसे bollywood में आई, कहाँ से आई? दोस्तों, monica bedi पंजाब के होशियारपुर से 10 किलोमीटर दूरी पर एक गांव चब्बेवाल में 1975 में जन्मी। वो अपने माँ-बाप के साथ उन्नीस सौ उन्यासी में यानी 1979 में नॉर्वे चली गई। 8 साल वहां रहने के बाद वो वापस भारत लौटी और दिल्ली में मॉडलिंग में हाथ आजमाया। कहा जाता है कि फिल्मकार मनोज कुमार से उसकी मुलाकात इंग्लैंड में हुई थी। उसका कहना है कि तब वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ रही थी। हालांकि इसका कोई सबूत अभी तक कभी नहीं सामने आया है कि उसने किसी बड़ी यूनिवर्सिटी में पढ़ाई भी की है। दिल्ली में जब उसे कुछ खास मॉडलिंग असाइनमेंट्स नहीं मिले तो उसने मुंबई का रुख किया। Monica का सपना bollywood की बड़ी हीरोइन बनने का था। मुंबई में स्ट्रगल करते वक्त उसकी मुलाकात bollywood के एक बड़े producer mukesh duggal से हुई। अब mukesh duggal की प्रोफाइल भी जान लीजिए, क्योंकि Monica की हेट स्टोरी में इसी ने जान गंवाई थी। mukesh duggal अमृतसर का रहने वाला था, जो पाकिस्तान बॉर्डर से लगा हुआ है। उस वक्त वहीं से सोने चांदी की तस्करी होती थी, लेकिन मुकेश ने कपड़ों की तस्करी शुरू की। उसने कई कैरियर्स किराए पर रख लिए थे, जो हांगकांग, बैंकॉक, दुबई, सिंगापुर जैसे देशों से पार्सल लेकर आते थे, जिन्हें वो कई जगह सप्लाई करता था। दोस्तों, कैरियर्स वो लोग होते हैं जिन्हें फ्लाइट का टिकट देकर स्मगलिंग कराई जाती है, कुछ पैसे अलग से दे दिए जाते हैं। पंजाब में ही मुकेश की पहचान फिल्म डिस्ट्रीब्यूटर्स से हो गई। मुकेश ने पंजाब टेरिटरी में कुछ फिल्में डिस्ट्रीब्यूट करने में भी हाथ आजमाया, लेकिन अब mukesh duggal को मुंबई आना था और जैसा कि आमतौर पर उत्तर भारत से आने वाले ज़्यादातर लोगों का सपना होता है फिल्म बनाने का, तो mukesh duggal को भी फिल्म बनानी थी और उसने बनाई।
उसकी सबसे पहली फिल्म थी संजय दत्त को लेकर फतेह, जो खास चली नहीं लेकिन नुकसान भी नहीं हुआ। mukesh duggal ने नब्बे के दशक में बतौर producer कई चर्चित फिल्में बनाई, जैसे सुनील शेट्टी को लेकर गोपी किशन, दिव्या भारती के साथ दिल का क्या कसूर, अजय देवगन को लेकर प्लेटफॉर्म और monica bedi को लेकर खिलौना और सुरक्षा जैसी फिल्में। दोस्तों, उसने बेहद चालाकी से स्मार्टली काम करके अपराध और सरकारी सिस्टम में अपना जबरदस्त नेटवर्क बना लिया था। उसके कॉन्टैक्ट्स dawood ibrahim की डी कंपनी से भी थे। अपने पुराने स्मगलिंग के नेटवर्क के कारण dawood ibrahim और उसके भाई अनीस इब्राहिम से उसकी बातचीत शुरू हो गई थी। bollywood के सारे लोग mukesh duggal के इस अंडरवर्ल्ड कॉन्टैक्ट के बारे में अच्छी तरह जानते थे। अंडरवर्ल्ड का पैसा भी उसकी फिल्म में लगा। लेकिन जब 1993 के मुंबई सीरियल ब्लास्ट के बाद छोटा राजन और dawood ibrahim अलग हुए तो mukesh duggal ने अपनी वफादारी बदल ली। उसे लगा कि डी कंपनी कमजोर पड़ गई है, तो उसने डी गैंग को छोड़कर छोटा राजन का हाथ थाम लिया। उन्हीं दिनों उसने आदित्य पंचोली और वर्षा उसगांवकर को लेकर साथी नाम की फिल्म बनाई थी और उसे डायरेक्ट भी किया था। उसका गाना बेहद पॉपुलर हुआ था। आपको याद है वो गाना, हुई आंख नम और ये दिल मुस्कुराया तो साथी कोई भूला याद आया। या फिर एक और गाना था कि जिंदगी की तलाश में हम मौत के कितने करीब आ गए। इसी दौरान उसकी मुलाकात monica bedi से हुई। जल्दी ही bollywood सर्कल में monica और mukesh duggal के इश्क के चर्चे आम हो गए। monica को उसने फिल्मों में काम दिया। मुकेश शादीशुदा था और उसके छोटे बच्चे भी थे, लेकिन उसने किसी की परवाह नहीं की और monica को अपने घर ले आया। वो उसके साथ लिव इन रहने लगा। दोस्तों, एक घिनौना और गंदा सच bollywood के बारे में मैं आज आपको बताती हूँ। दोस्तों, bollywood की फिल्मों में रोल के लिए कई हीरोइंस को सिर्फ producer डायरेक्टर के साथ सोना नहीं होता, बल्कि उन्हें फिनेंसर्स और कई बार नेताओं को खुश करने के लिए भी उनके पास भेजा जाता है। यही काम mukesh duggal ने करना शुरू कर दिया। मुकेश ने monica को अपनी फिल्मों के फिनेंसर्स के पास भेजना शुरू कर दिया। उसने अपनी फिल्मों को फ्लोर पर लाने के लिए monica को इस्तेमाल करना शुरू किया, जिससे monica परेशान हो गई। उसने monica को इस काम के लिए मजबूर किया। मुकेश उसकी मदद करने से ज्यादा monica को एब्यूज और इस्तेमाल कर रहा था। mukesh duggal का कॉन्फिडेंस बहुत हाई था। उसके बात करने, चाल ढाल से उसका पावर झलकता था। वो लोगों के कई फंसे हुए काम चुटकियों में करा देता था। कुछ अरसे बाद monica की दोस्ती डी कंपनी के गैंगस्टर डॉन abu salem से हो गई और यहीं से mukesh duggal के लिए खतरे की घंटी शुरू हुई।
अबू सालेम दाऊद इब्राहिम के लिए काम करता था। ये बात उन दिनों की है जब तक अबू सालेम ने गुलशन कुमार का मर्डर नहीं किया था। मोनिका की एक बार फोन पर अबू सलेम से बात हुई और उनमें दोस्ती हो गई। मोनिका ने खुद एक इंटरव्यू में बताया था कि उसने फ़ोन पर नोट किया कि अबू सालेम यस और नो से ज़्यादा बात नहीं कर पाता था। कमज़ोर इंग्लिश के कारण वो कम शब्दों से काम चला रहा था। लेकिन मोनिका ने बताया कि वो उसकी आवाज़ की दीवानी हो गई, उसे उसकी वही अदा पसंद आ गई। जब वो दुबई गई और वहाँ उसकी मुलाकात अबू सालेम से हुई तो उनमें करीबियाँ बढ़ गईं, दोनों में प्यार हो गया। तब मोनिका ने mukesh duggal के अत्याचारों की शिकायत उससे की। अबू सालिम को बहुत गुस्सा आया। वो मोनिका के प्यार में पागल था। मुकेश उन दिनों एक पंजाबी फिल्म की प्लानिंग कर रहा था जिसमें माधुरी दीक्षित और सुनील शेट्टी की स्पेशल अपीयरेंस होने वाली थी। mukesh duggal की उस आने वाली फिल्म की पहली सिटिंग के बाद ही अबू सलेम ने उसका दी एंड लिख दिया। 7 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे यानी 1998 में वर्सोवा के सात बंगलो इलाके में समीर अपार्टमेंट के ए विंग में उसी के ऑफिस में तीन शूटरों ने गोली मारकर mukesh duggal की हत्या कर दी। सारा bollywood और पुलिस डिपार्टमेंट जानता था कि ये मर्डर अबू सलेम ने कराया था और ये शूट आउट मोनिका की शिकायत पर किया गया है, लेकिन पुलिस रिकॉर्ड में कहीं भी मोनिका का नाम नहीं आया। बाद में उन तीनों शूटरों की पहचान मुन्ना जोगी उर्फ मुन्ना झिंगड़ा, कालिया सादिक और सलीम चिकना के तौर पर की गई। ये तीनों ही डी कंपनी के शार्प शूटर्स थे। दोस्तों, इस शूटआउट के एक और पहलू पर गौर करना बहुत ज़रूरी है कि mukesh duggal की गतिविधियों और उसके मर्डर का असर उसके परिवार पर बहुत बुरा हुआ। उसकी हत्या के बाद उसके परिवार पर बहुत तकलीफें आईं। तमाम लोग जो mukesh duggal की मदद लेते थे, उसके हाई लेवल के कॉन्टैक्ट्स का फ़ायदा उठाते थे, अपने काम कराते थे, उन सारे लोगों ने उसके परिवार को अलग थलग कर दिया। दोस्तों, ये bollywood वाले कहते हैं कि हम एक परिवार की तरह हैं, पूरा bollywood एक परिवार है। ये सब सफ़ेद झूठ है। कोई परिवार वरिवार नहीं है। यहाँ रिश्ते सिर्फ मतलब के हैं, पैसे के हैं और फ़ायदे के हैं। जब कोई आदमी पावरफुल पोजीशन में होता है तो सब उससे अपने काम निकलवाते हैं, उसके साथ काम करना चाहते हैं, और जैसे ही वो मुसीबत में आता है तो सब मुंह मोड़ लेते हैं। इन सारे लोगों ने mukesh duggal के परिवार के साथ भी ऐसा ही किया। मुझे ये सब इसलिए ज़्यादा मालूम है क्योंकि mukesh duggal का बेटा मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। वो भी टीवी इंडस्ट्री में काम करता है। मैं उसका नाम आपको नहीं बताऊंगी क्योंकि उसकी ज़िंदगी का सवाल है और वो बहुत ही साफ़ सुथरा काम करता है, बहुत मेहनती है।
लेकिन आज भी जब अंडरवर्ल्ड और bollywood से जुड़ी कोई धमकी या इंफॉर्मेशन इंटरसेप्ट होती है तो mukesh duggal की पत्नी और बेटे को क्राइम ब्रांच में बुला के पूरा पूरा दिन बिठा के पूछताछ की जाती है। mukesh duggal के कारनामों की काली परछाई ने आज भी उसके परिवार का पीछा नहीं छोड़ा है। इसलिए इंसान को कुछ भी करने से पहले सोचना चाहिए कि इसका असर उसके परिवार पर क्या पड़ेगा। तो खैर, हम बात कर रहे हैं monica की। monica bedi को अबू सलेम से दोस्ती के बाद बड़ी-बड़ी फिल्में मिलने लगी। उसने प्यार, इश्क और मोहब्बत और जोड़ी नंबर वन में संजय दत्त और गोविंदा के साथ काम किया। monica ने भारत में हिंदी और पंजाबी में आठ सालों के दौरान करीब तीस फिल्में की, लेकिन कोई भी फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट या ब्लॉकबस्टर साबित नहीं हुई और वो एक एवरेज लेवल की हीरोइन ही बनकर रह गई। monica ने एक इंटरव्यू में कहा था कि वो एक बार सुभाष घई की होली पार्टी में गई और वहां राकेश रोशन से उसकी मुलाकात हुई। राकेश रोशन ने उसे अपना कार्ड दिया और मिलने को कहा था। monica ने कार्ड को फाड़कर फेंक दिया। बाद में उसे पता चला कि वो उसे अपनी आने वाली फिल्म करण अर्जुन में सलमान खान के ऑपोजिट कास्ट करना चाहते थे। फिर वो बिंदिया नाम का कैरेक्टर ममता कुलकर्णी को मिला। monica को तब बहुत अफसोस हुआ था कि इतनी बड़ी फिल्म उसके हाथ से निकल गई। लेकिन दोस्तों, मेरा सवाल ये है, क्या राकेश रोशन पर अंडरवर्ल्ड का दबाव था कि उन्होंने पहले monica और फिर ममता कुलकर्णी को रोल ऑफर किया और दोनों ही एक्ट्रेसेस का अंडरवर्ल्ड से कनेक्शन था? कई फिल्में करने के बाद monica bedi और अबू सालेम ने शादी का फैसला किया। सालेम उसके पिता से नॉर्वे के शहर में जाकर मिला था। उसने खुद को हिंदू और अपना नाम संजय बताया था। सलेम के मुताबिक उसकी शादी monica से सन 2000 में लॉस एंजलिस में हुई थी। हालांकि वो उसका कोई भी सबूत पेश नहीं कर पाया। अबू सलेम की पहली पत्नी यानी पहली बीवी समायरा जुमानी भी अमेरिका में रहती है। उस पर भी फिरौती वसूली और बम विस्फोटों में शामिल होने के केस दायर हैं और इंटरपोल का रेड कॉर्नर नोटिस भी है। निकाह के लिए monica ने धर्म परिवर्तन किया था और वो सामिया मलिक कमाल बन गई थी। यहाँ monica के आशिक और शौहर अबू सालेम के बारे में कुछ बातें जानना बहुत ज़रूरी है कि वो क्या था, कहाँ से आया था, कैसे इस जगह पहुंचा था। अबू सालेम यानी अब्दुल कयूम अंसारी दाऊद का खास आदमी था। उसने गैंग के लिए शूटर्स अरेंज करने का एक नया तरीका निकाला था। वो यूपी के आजमगढ़ जिले से ऐसे बेरोजगार नए लड़के मुंबई लाके शूट आउट करवाता था जिनका महाराष्ट्र पुलिस में कोई रिकॉर्ड नहीं होता था। वो बेरोजगार लड़के बंबई देखने के बहाने आते थे और दस पंद्रह हजार में शूट आउट करके वापस चले जाते थे और पुलिस उन्हें नहीं खोज पाती थी।
अबू सलेम ने खुद 20 साल की उम्र में मुंबई में कदम रखा था। उसने पहले मुंबई के उपनगर अंधेरी में रेलवे स्टेशन के पास एक टेलीफोन बूथ पर काम किया। फिर किसी तरह उसकी पहचान दाऊद के भाई अनीस इब्राहिम से हुई तो अनीस ने उसे अपना ड्राइवर रख लिया। अब अबू सलेम का काम डी कंपनी के ट्रांसपोर्टेशन का काम देखना था। उन्नीस सौ तिरानवे में ब्लास्ट की साजिश में अबू सालेम ने ही संजय दत्त के घर ए के फोर्टी सेवन और रिवॉल्वर पहुंचाए थे। डी कंपनी की साजिश सीरियल ब्लास्ट के बाद मुंबई शहर में दंगे भड़काने की थी, इसलिए अबू सलेम हथियारों का एक बड़ा जखीरा गुजरात से मुंबई लाया था। सलेम संजय दत्त का बहुत ही बड़ा फैन था। एक इससे जुड़ा हुआ एक बहुत मशहूर किस्सा है कि जब अबू सलेम पहली बार संजय दत्त से मिला तो उसकी क्या हालत हुई थी। वो संजय दत्त से एक नहीं कई बार गले मिला। उसकी हालत बहुत ही एक पागल फैन जैसी हो रही थी, क्योंकि वो यूपी के एक गांव से आया था। संजय दत्त को उसने बड़े पर्दे पर देखा था और पहली बार सामने देख रहा था। अपने स्टार को ऐसे सामने देख के उसकी हालत बहुत अजीब हो गई थी। खैर, जब अबू सालेम का कद गैंग में बढ़ा तो दाऊद ने उसे फिल्मी हस्तियों को धमका के वसूली करने का काम सौंप दिया। लेकिन दाऊद इब्राहिम और अबू सालेम में दिक्कत तब शुरू हुई जब वो कई काम अपनी मर्जी से करने लगा। जब उन्नीस सौ सत्तानवे में यानी 1997 में अबू सलेम ने कैसेट किंग गुलशन कुमार का मर्डर कराया तो दाऊद उससे बहुत नाराज हो गया था। वो शूट आउट अबू सलेम ने दाऊद को बिना बताए कराया था। फिर डी कंपनी से अलग होकर सलेम ने अपना खुद का गैंग बना लिया। तो दुबई में दाऊद गैंग ने उस पर जानलेवा हमले किए। उस वक्त अबू सलेम monica bedi को लेकर वहां से भाग निकला और कुछ सालों तक अमेरिका और यूरोप के देशों में घूमता रहा। फर्जी यात्रा के कागजात और नकली पासपोर्ट बना के पोर्चुगल के लिस्बन में चले गए। पोर्चुगल में monica ने नागरिकता पाने के लिए वहां के किसी लोकल नागरिक शहजाद हैदर नाम के आदमी से शादी की थी, जो कि अबू सलेम का ही दोस्त था। इस पेपर मैरिज यानी कागजी शादी की सलाह अबू सलेम ने ही monica को दी थी, जिससे उसे वहां की नागरिकता मिल जाए और फिर धीरे-धीरे अबू सलेम भी वहीं सेटल हो जाए। 20 सितंबर 2002 में monica bedi और अबू सलेम को लिस्बन में गिरफ्तार कर लिया गया। अबू सलेम ने भारत सरकार को वहां की कोर्ट में चुनौती दी और वहां 3 साल तक केस चला। दोनों 3 साल वहां की जेल में रहे। आखिरकार पुर्तगाल से भारत की प्रत्यार्पण संधि यानी एक्सट्रेडिशन ट्रीटी के तहत 11 नवंबर 2005 में भारत को डिपोर्ट कर दिया गया।
Monica ने अबू सालेम से मोहब्बत की बात तो कई बार कबूली, लेकिन निकाह की बात उसने कभी नहीं मानी। बाद में जब केस के दौरान अबू सालेम और मोनिका के रिश्तों में कड़वाहट आ गई तो सलीम ने मोनिका को कानूनी नोटिस भेज के कहा था कि या तो मुझे शौहर कहो या तलाक दे दो। मोनिका ने अबू सालेम से अपना पल्ला बड़ी सफाई से झाड़ लिया था। कोर्ट से जेल जाते वक्त वैन में एक रिपोर्टर ने अबू सालेम से पूछा था कि क्या तुम मोनिका से प्यार करते हो, तो सालेम ने चिल्ला के जवाब दिया था, मेरी एक ही माशूका है। हालांकि सहानुभूति पाने के लिए तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को मोनिका ने एक चिट्ठी लिखी थी। उसने उसमें दावा किया था कि उसके साथ धोखा हुआ था। अबू सलेम पहले से शादीशुदा था और उसके बच्चे भी थे। ये बात उसने उससे छुपाई थी। अपने कबूलनामे में मोनिका ने कहा था कि दुबई में एक स्टेज शो के दौरान उसकी मुलाकात सालेम से हुई तो सालेम ने अपनी पहचान छुपाई थी और ख़ुद को अरसलान नाम का बिजनेसमैन बताया था। उसे बहुत बाद में पता चला कि वो एक माफिया है, ऐसा मोनिका ने दावा किया। उधर अबू सालेम ने पुलिस से पूछताछ में ये दावा किया कि मनीषा कोइराला ने mukesh duggal की सुपारी दी थी। उसने मोनिका का नाम बिल्कुल नहीं लिया, लेकिन बाद में उसका यह दावा गलत साबित हुआ कि मनीषा का mukesh duggal की हत्या में कोई भी लेना देना था। और अबू सालेम ने ही मनीषा कोइराला की सेक्रेटरी अजीत देवानी का मर्डर भी कराया था। मोनिका ने नकली पासपोर्ट और गैर कानूनी तरीके से पुर्तगाल में प्रवेश करने के जुर्म में भारत में तीन साल की जेल काटी। जेल से रिहा होने के बाद मोनिका ने अपनी इमेज का मेकओवर करने की कोशिश की। उसने एक ओमकार नाम का एल्बम रिकॉर्ड किया। फिर स्टार प्लस के संजय लीला भंसाली के सीरियल सरस्वती चंद्र में काम किया और बंधन नाम का शो भी किया। उसने रियलिटी शो बिग बॉस और झलक दिखला जा में भी हिस्सा लिया। कुछ साल पहले उसने एक नेपाली फिल्म भी साइन की थी। फिलहाल मोनिका के बारे में अब कहा जाता है कि वो पूर्व क्रिकेटर अजहरुद्दीन को डेट कर रही है। दोनों की मुलाकात मोनिका के बिग बॉस से दोस्त बने नेता संजय निरुपम ने कराई थी। मोनिका और अजहर की दोस्ती तब चर्चा में आई जब वो उसकी पहली पत्नी नौरीन के बेटे असद की शादी में हैदराबाद बतौर खास मेहमान शिरकत करने पहुंची थी। कहा जाता है कि मोनिका और अजहर अब पिछले कुछ सालों से काफी वक्त साथ बिता रहे हैं। 49 इयर्स की मोनिका अब तीसरी बार शादी करने को तैयार है। उसने एक इंटरव्यू में कहा भी था कि वो शादी करना चाहती है। monica bedi का पूर्व पति गैंगस्टर अबू सालेम अब भी महाराष्ट्र की तलोजा जेल में उम्र कैद काट रहा है।
अबू सालेम पर मुंबई और यूपी में कई केस चल रहे हैं। पुर्तगाल से प्रत्यार्पण संधि के कानून के मुताबिक अबू सालेम को 25 साल से ज़्यादा की सज़ा नहीं दी जा सकती और न ही उसे फांसी दी जा सकती है। कुछ सालों पहले 2014 में मुंबई से लखनऊ जाने वाली ट्रेन में अबू सालेम ने सैयद बहार कौसर नाम की लड़की से तीसरी शादी कर ली थी, जिसके गवाह खुद पुलिस वाले बने थे। वो अब भी पुलिस कस्टडी में उससे बराबर मिलता है। करीब 19 साल जेल में काट चुका है और जैसा कि कई बार सामने आया है कि वो पैसे के दम पे जेल में भी ऐश कर रहा है। उसकी जान को जेल में भी खतरा है। छह सालों बाद अपनी सजा पूरी करके अगर वो बाहर आ भी गया तो भी dawood ibrahim के गैंग के लोग उसे ज़रूर मार डालेंगे, या फिर वो भारत से भागकर किसी और देश में छुप जाएगा और बाकी ज़िंदगी कहीं और गुजारेगा। तो दोस्तों, ये थी monica bedi की लव और हेट स्टोरी। ऐसी महत्वाकांक्षी लड़की जिसने ग्लैमर की दुनिया में आगे बढ़ने के लिए अंडरवर्ल्ड का सहारा लिया, बदला लेने के लिए producer का कत्ल कराया और गैंगस्टर से शादी करके खुद एक अपराधी बन के रह गई। फिर मिलेंगे किसी एक और कहानी के साथ। नमस्कार।